एक टीचर लर्नर्स की रिटन और ओरल सभी कॉमन मिस्टेक्स को कलेक्ट करता है और बाद में अपनी क्लास में बिना किसी का नाम लिए हुए सारी मिस्टेक्स पे डिस्कशन करता है। इस तरह से वो क्या कर रहा है? क्या वो ताउनी तदरीस यानी कि कोऑपरेटिव टीचिंग कर रहा है, या फिर माबाद अंदाज़ कद्र सरगर्मी यानी कि पोस्ट इवेलुएशन एक्टिविटी कर रहा है, या गलतियों का तजज़िया यानी कि मिस्टेक्स का एनालिसिस कर रहा है, या फिर वो फीडबैक दे रहा है। कौन सा वाला ऑप्शन सही है? कमेंट में आप लोग जवाब बताएं। Haidari Study Point को ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।